अस्सलाम वालेकुम मैं आज बनाऊंगी शादी खिचड़ी, वो भी घर के सामान से बहुत टेस्टी बनता है, सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदा करता है। शादी खिचड़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैं चावल ले ली हूँ। लास्ट तक के वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों, बहुत टेस्टी बनता है। pili mung daal ले ली हूँ, चावल पाव किलो है, pili mung daal पचास ग्राम है। चावल और दाल को हम मिक्स कर लेंगे, इसे हम धुल के साफ़ कर लेंगे। गैस चालू करके कुकर चढ़ा दी हूँ। कुकर जब गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे एक बड़ी चम्मच तेल। ये रिफाइन तेल है। तड़के के लिए यहाँ पे मैं ले ली हूँ एक बारीक कटा हुआ प्याज, चार हरे मिर्च, आधा चम्मच मेथी दाना है ये, तो हम मेथी दाना डाल देंगे तेल में, हरे मिर्च डाल देंगे, बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, चार लहसुन का कलिया डाल देंगे कूट के, छिलटा मैं नहीं निकाली हूँ। ये पेट के लिए बहुत फ़ायदा करता है, इस तरह ज़रूर खिचड़ी बना के खाइएगा। प्याज और तड़का अच्छे से पक गया है, प्याज भी लाल हो गया है, तो इसमें हम डाल धुले हुए चावल डाल देंगे। सभी चावल को मैं डाल दी हूँ, तो इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। चावल से दो गुना पानी डालना है। अगर खिचड़ी बना रहे हैं तो चावल से दो गुना पानी ज़रूर डालिएगा। पानी डाल दिए हूँ तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। नीचे चावल पकड़ लेता है तो इसे हम अच्छे से चला देंगे ताकि नीचे चावल पकड़े ना। तो इसको हम लगा देंगे कुकर का ढक्कन सीटी के साथ में। इसे हम पाँच सीटी दिला लेंगे। दोस्तों ये पाँच सीटी हो गया है तो ढक्कन को मैं हटा देती हूँ। पहले हम जितना गैस रहेगा गैस को हटा देंगे। ढक्कन को मैं हटा दी हूँ। बहुत टेस्टी बनता है, आप इसे सिरके के साथ में खाइए। खिचड़ी बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी लगता है। सिरके के साथ पेट के लिए भी बहुत फ़ायदा करता है। आप इसे इस तरह खाइए, मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह थोड़ा सा सिरका लीजिए, इस तरह डाल के खाइए, बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों। इस तरह ज़रूर एक बार बना के खाइएगा। वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती अगली वीडियो में।